दोस्तों, my YouTube channel medico adda पर आपका स्वागत है। दोस्तों, इस video में Rajasthan Ayush counseling के 1st round के expected cutt off के बारे में डिस्कस करने वाले थे। लास्ट video में Ayush counseling में participate करने वाले कॉलेजेस के बारे में डिस्कस किया था, तो I hope वो video आपको पसंद आया होगा। और आज का ये video भी इम्पोर्टेंट होने वाला है, इसलिए video को स्किप ना करें और एंड तक देखें। और यदि मेडिकल काउंसलिंग से रिलेटेड एंड एक्यूरेट अपडेट सबसे पहले पाना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, इन बेल आइकन को प्रेस करें। और गाइस, आपके लिए मैं इतना ज़्यादा मेहनत करके और इतनी अच्छी एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन आपको देता हूं, तो गाइस थोड़ा बहुत तो सपोर्ट बनता है। तो गाइस, आप जितना ज़्यादा सपोर्ट करोगे मैं उतनी ही अच्छी और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोज़ आपके लिए लाता रहूँगा। तो गाइस, आज का जो ये video है वो हम स्टार्ट करते हैं। तो आप सबको पता है कि rajasthan में इनकी दो ही गवर्नमेंट कॉलेज है, एक तो डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णा और दूसरी यानी कि Madan Mohan Malviya government Ayurvedic college and hospital जो कि उदयपुर में। तो ये दो ही गवर्नमेंट कॉलेज है और बाकी जितनी की जितनी भी है वो सारी की सारी प्राइवेट कॉलेज है। तो सबसे पहले बात करते हैं कि जो डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णा है उसकी यानी कि 1st round में expected cutt off क्या रहने वाली है। तो guys video important होने वाला है, इसलिए video को बिल्कुल भी स्किप ना करें। तो दोस्तों, जो डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णा है उसकी 1st round में जो expected cutt off रहने वाली है वो जनरल कैटेगरी की 570 प्लस नंबर है। तो जनरल कैटेगरी में यानी कि एडमिशन मिल जाएगा डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णा में। ओबीसी कैटेगरी में यदि 565 प्लस नंबर है तो ओबीसी कैटेगरी में भी यानी कि सीट मिल जाएगी डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णा में। और ईडब्ल्यूएस में 555 प्लस नंबर होने चाहिए। और एससी कैटेगरी में जिसके 460 प्लस नंबर है उसको आराम से डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णा में एडमिशन मिल जाएगा। एंड एसटी कैटेगरी में जिसके 430 प्लस नंबर है उसको 1st round में यानी कि डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णा में एडमिशन हो जाएगा। तो गाइस, ये थी यानी कि डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णा की 1st round की expected cutt off. अब बात करते हैं कि जो ट्रिपल एम यानी कि आयुर्वेदिक कॉलेज जो कि उदयपुर में है उसकी 1st round में expected cutt off क्या रहने वाली है। ओके गाइस, तो जो एम एम कॉलेज है उसके यानी कि 1st round में जो expected cutt off रहने वाली है वो जनरल कैटेगरी की 568 plus number and OBC category में 565 प्लस नंबर है तो उसको आराम से इस कॉलेज में एडमिशन मिल जाएगा। और ईडब्ल्यूएस में 560 प्लस नंबर होने चाहिए। और एससी कैटेगरी में जिसके 455 नंबर है उसको आराम से 1st round में यानी कि सीट अलॉट हो जाएगी एमएम में। एंड एसटी कैटेगरी में 430 प्लस नंबर होने चाहिए एमएम के लिए। ओके गाइस, तो ये थी गवर्नमेंट कॉलेज की यानी कि 1st round की expected cutt off. अब नेक्स्ट हम बात करते हैं कि जो प्राइवेट कॉलेज है, जितनी भी प्राइवेट कॉलेज है उनमें यानी कि बीएमएस की यानी कि expected cutt off क्या रहने वाली है 1st round की। ओके गाइस, तो दोस्तों जितनी भी प्राइवेट कॉलेज है उसमें यानी कि फ़र्स्ट राउंड की जो expected cutt off रहने वाली है वो जनरल कैटेगरी की 480 plus number and OBC category की 470 प्लस एंड ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की चार सौ पैंसठ प्लस नंबर रहने वाली है। एससी कैटेगरी की बात करें तो 300 प्लस जिसके नंबर है उसको आराम से प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन हो जाएगा। और एससी कैटेगरी के जो एसटी कैटेगरी है उसमें यानी कि 280 प्लस नंबर होने चाहिए। तो ये थी गवर्नमेंट एंड प्राइवेट कॉलेज की फ़र्स्ट राउंड की expected cut off. Okay guys, और यदि video अच्छा लगे तो video को लाइक करना, इन ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट के पास शेयर करना ताकि उनको भी पता लग जाए कि फ़र्स्ट राउंड में जो expected cutt off है वो क्या रहने वाली है। ओके गाइस, एंड दोस्तों अगर आपको काउंसलिंग से रिलेटेड, मेडिकल काउंसलिंग से रिलेटेड यदि कोई भी आप डाउट है तो मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। एंड मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो करके वहाँ पर भी मेरे पास मैसेज कर सकते हैं, आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन होगा। तो गाइस यदि आपके पास कोई भी डाउट हो काउंसलिंग से रिलेटेड, आप मुझे कभी भी इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। तो गाइस आप जितना ज़्यादा मुझे सपोर्ट करोगे मैं उतनी ज़्यादा अच्छी वीडियोज़ आपके लिए लाता रहूँगा। Okay guys, and thank you and good bye. मिलते हैं नेक्स्ट video में।